नमस्कार दोस्तों, Nature India Study में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि ये बरसात का मौसम है और इसमें नदी हो, तालाब हो या फिर कोई और जगह हो, हर जगह पर लगभग ज़्यादा से ज़्यादा पानी भरा रहता है, पानी की गहराई बहुत ज़्यादा होती है। ऐसे में हमारा शिकार जो है प्रभावित हो जाता है, हर जगह पर शिकार नहीं हो पाता है और होता भी है तो हमें बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। पूरा दिन बैठने के बाद भी हमें ज़्यादा मछली पकड़ में नहीं आती है, क्योंकि मछलियाँ जो है ज़्यादा एरिया के नाते इधर उधर भागती रहती हैं। ऐसे में ज़रूरी होता है कि हम मछली का शिकार किस स्थान पर करें और किस चारा और चराई से करें। तो पिछले दो वीडियो में मैंने आपको चराई के बारे में तो बता दिया। ऐसे में एक ज़रूरी चीज़ होता है चारा, क्योंकि अगर चराई ठीक है और चारा ठीक है तभी हमारा शिकार अच्छे से होता है। तो चारा दोस्तों हर समय एक ही चारा काम नहीं करता है, चारा भी हमें बदलते रहना होता है कि कौन सा चारा कब मछलियाँ जो है पसंद कर रही हैं। तो ऐसे में बरसात में मैं जिस चारे से इस समय शिकार कर रहा हूँ, मैंने सोचा कि ये चारा अच्छा रिजल्ट दे रहा है, तो इस चारे के बारे में आपको भी बताया जाए कि इस चारे को हमें कैसे बनाना है और कैसे जो है यूज करना है। तो चलिए बिना देरी किए हुए मैं आपको चारा बताता हूँ कि चारे को कैसे बनाना है। दोस्तों चारा बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है गेहूं का आटा। ये देखिए लगभग 30 से 40 ग्राम मैंने गेहूं का आटा लिया है। यहाँ पर दोस्तों मात्रा कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, फिर भी मैंने आपको एक तरीक एक जो है मात्रा बता दिया है कि इतना मात्रा हमें रखना है। हालांकि जब बहुत ज़्यादा आटा हो जाता है और कुछ चीज़ की मात्रा घट जाती है तो थोड़ा कम काम करता है, इसलिए थोड़ा सा मात्रा आप ध्यान में रख कर चलें। यहाँ पर मैंने आपको 30 से 40 ग्राम बोला है तो इतना ही आप लें। अगर आप ज़्यादा चारा बना रहे हैं तो मात्रा जो चीज़ें इसमें और डलेंगी उसकी भी मात्रा आपको बढ़ानी होगी। तो देखिए क्या हुआ, ये हुआ गेहूं का आटा। इसके बाद दोस्तों इसमें जो दूसरी चीज़ पड़ेगी वो चीज़ है लहसुन। तो ये देखिए मैंने कम से कम 8 से जो है 10 लहसुन की कलियां लिया है। सबसे पहले तो हमें इसे छील लेना है। लहसुन छील लेने के बाद इसे हमें ऐसे यूज नहीं करना है, इसका हमें तैयार करना है बारीक पेस्ट। तो चलिए मैं पेस्ट तैयार कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको आगे चारा बनाने के बारे में बताता हूँ। ये देखिए दोस्तों इस तरीके से मैंने इसका पेस्ट तैयार कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब इसको हमें इसमें डाल देना है। इसको डाल देने के बाद सूखे पर ही हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, जिससे कि जो लहसुन का पेस्ट है यह पूरे आटे में अच्छी तरह से मिल जाए। देखिए कुछ इस तरीके से इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। और दोस्तों जब लहसुन का पेस्ट आटे में अच्छी तरीके से मिल जाए तब इसे हम गूंथना स्टार्ट करेंगे। देखिए दोस्तों गूंथना हमें सादा पानी से नहीं है, क्योंकि इसमें हमने क्या डाला है, गेहूं का आटा लिया है, उसके बाद लहसुन का पेस्ट डाला है। तो इसके लिए हमें आवश्यकता पड़ेगी हींग वाले पानी की। तो ये देखिए जैसा कि आपको पता है कि मैं इसी बॉटल में हींग वाला पानी बना के रखता हूँ, तो इसी से हमें इसे गूँथ कर तैयार करना है।
देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, प्रोसेस वही है जिस तरीके से चारा तैयार किया जाता है। थोड़ा थोड़ा पानी डालना है और इसे तैयार करना है। क्या होता है दोस्तों, बरसात के मौसम में पानी ज़्यादा के कारण अगर हम गीला चारा तैयार कर देते हैं तो यह जल्दी से पानी में गिर जाता है। इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसको हम काफ़ी टाइट तैयार करेंगे, जिससे यह पानी में काफ़ी देर तक हुक पर लगा रहता है। और लगभग ये हो जाता है कि जब तक आप एक शिकार नहीं कर लेते या मछली उसको नहीं खा लेती, तब तक वह चारा हुक में आपके लगा ही रहता है। इसलिए दोस्तों इस चीज़ को ध्यान में रखना होता है कि चारा हम किस तरीके से तैयार कर रहे हैं, टाइट है या फिर ज़्यादा गीला है। तो ये देखिए मैंने थोड़ा सा ही पानी डाला और इसी में इसको मिक्स कर रहा हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैं एक चीज़ आपको और बताना चाहूँगा कि केवल इस चारे से आपको शिकार नहीं करना है। जो पिछला मेरा दो वीडियो चराई पर था, अगर उस तरीके से आप चराई बना पाते हैं तो चराई, नहीं तो उसके अलावा भी मैंने कई सारे वीडियो चराई पर बनाए हैं। उनमें से जो भी चराई आप बना पाते हैं उस चराई के साथ इस चारे को यूज करना है। और चराई कैसे यूज किया जाता है उन चराई की वीडियोज़ में भी मैं आपको बताता हूँ बहुत ही अच्छी तरह से कि किस तरीके से हम चराई यूज करते हैं। अब देखिए मैंने थोड़ा सा ही इसमें हींग वाला पानी डाला था और ये देखिए चारा लगभग हमारा एकदम टाइट बन करके तैयार हो गया है। ये देखिए हाथ में ये देखिए इसमें कुछ नहीं लग रहा है, इस तरीके से करने पर भी ये हाथ में पकड़ नहीं रहा है। तो इतना टाइट हमें चारा जो है तैयार करना होता है। देखिए हमारा चारा भी लगभग बन के तैयार हो चुका है। अब दोस्तों बारी आती है हुक में लगाने की। तो आपको हुक में लगाने के बारे में बताने की ज़रूरत मुझे लगती है अब नहीं होगी, क्योंकि मैं लगभग बहुत सारे वीडियोज़ में आपको हुक में लगाने का तरीका बताया हूँ कि अगर बड़ी मछली का शिकार करना है तो आपको हुक कौन से साइज़ का लेना है और किस तरीके से चारा को लगाना है। इसके अलावा भी अगर आपको हुक के बारे में जानना है तो आप कमेंट करिए, मैं आपको अगले वीडियो में जो चराई या चारे वाला होगा उसमें मैं आपको हुक में भी लगाकर एक बार फिर दिखा दूंगा कि हमें बड़ी मछली हो या फिर किस तरीके से हुक में चारा को लगाया जाता है। तो दोस्तों यही था वह चारा। I hope यह चारा आपके लिए हेल्पफुल साबित हो, आपको भी इससे अच्छे से शिकार हो जिस तरीके से मैं इससे शिकार करता हूँ। इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए चारे या चराई के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।